हेलो एवरीवन, अभी मैं आपके साथ eduteria current affair जो वार्षिकांक 2022 की नई वाली मार्केट में आई हुई है, इसके जो 1000 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो दिए हुए हैं, इसमें मैं प्रैक्टिस सेट 20 आपके साथ डिस्कशन करूंगा। तो चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि इससे इन्फॉर्मेशन, नई नई इन्फॉर्मेशन जो हम अपलोड करेंगे वो आप तक पहुंचती रहेगी। और आ, आपने प्रैक्टिस सेट 1 से लेकर 19 तक आपने आ, जो वीडियो नहीं देखा है उसे भी जाकर देखिए, ये एग्जाम व्यू पॉइंट से काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है प्रैक्टिस सेट 20 का, भारतीय कप्तान कपिल देव को पीछे छोड़कर एक खिलाड़ी जो हैं वो टेस्ट में विकेट लेने वाले दूसरे भारतीय बॉलर बन गए हैं। तो इस खिलाड़ी का नाम क्या है? आर अश्विन। ये पीडीएफ थोड़ा सा धुंधलापन टाइप का है, आ, आप समझ सकते हैं प्रॉब्लम, तो आप अपने किताब से भी एक बार देख लीजिएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन पे देखते हैं। मार्च 2022 में आयोजित भारत प्रशांत सैन्य स्वस्थ विनिमय सम्मेलन का जो उद्घाटन हुआ है ये किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है राजनाथ सिंह के द्वारा। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार जो है निम्न में से किस राज्य में मैंग्रोव वनों की सर्वाधिक वृद्धि हुई है? तो मैंग्रोव वन की सबसे अधिक वृद्धि जो हुई है वो उड़ीसा के अंदर हुई है। देखिए मैंग्रोव वन की वृद्धि की बात कर रहा है, अगर इसमें सर्वा सबसे अधिक मैंग्रोव वन की बात करता तो पश्चिम बंगाल के अंदर सबसे अधिक मैंग्रोव वन है, लेकिन यहाँ वृद्धि की बात कर रहा है कि मैंग्रोव वन में सबसे अधिक वृद्धि कहाँ हुई है, तो ये उड़ीसा के अंदर हुई है। नेक्स्ट है बजट 2022-23 के घोषणा के अनुसार सरकार ने कितने किलोमीटर नए नेशनल हाईवे के निर्माण का लक्ष्य रखा है? तो ये जो गवर्नमेंट है ये 25,000 किलोमीटर नए नेशनल हाईवे के निर्माण का लक्ष्य रखा है। नेक्स्ट है कॉप 27 का जो आयोजन है वर्ष 2022 में ये किस देश में किया जाएगा? तो कॉप 27 का जो आयोजन है ये मिस्र के अंदर होगा। नेक्स्ट है भारत के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कार्यकाल द्वारा अपशिष्ट कचरों के समाधान हेतु किस पोर्टल को लॉन्च किया गया है? तो देखिए क्वेश्चन को समझ लीजिए, जो अपशिष्ट कचरा होता है इसके समाधान हेतु एक पोर्टल को लॉन्च किया गया है और ये पोर्टल को लॉन्च कौन किए हैं? भारत के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के द्वारा लॉन्च किया गया है, उनके मतलब कार्यालय से लॉन्च किया गया है। तो पूछ रहा है इस पोर्टल का नाम क्या है? तो इस पोर्टल का जो नाम है वेस्ट टू वेल्थ।
नेक्स्ट है, भारत का पहला ई मछली बाजार हेतु फिश वाले एक ऐप है, फिश वाले ऐप, इसको लॉन्च किया गया है, तो ये असम में है। नेक्स्ट है दुग्ध मूल्य प्रोत्साहन योजना, दुग्ध मूल्य प्रोत्साहन योजना, इसकी जो शुरुआत की गई है ये उत्तराखंड के द्वारा शुरू शुरू किया गया है। भारत सॉरी विश्व का पहला three D printed steel bridge की हम लोग बात करते हैं तो ये कहाँ खोला गया है? तो ये एम्स्टर्डम नीदरलैंड के अंदर खोला गया है। नेक्स्ट है बाल सेवा योजना, ये आप यहाँ पे देखिए बाल सेवा योजना की जो शुरुआत हुई है कोविड नाइन्टीन से अनाथ बच्चों को, कोविड नाइन्टीन के कारण जो बच्चे अनाथ हुए थे उनके लिए बाल सेवा योजना की शुरुआत की है। किस राज्य की सरकार ने बाल सेवा योजना की शुरुआत की है? तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने। नेक्स्ट है आईसीसी जुलाई 2021 में किन देशों को एसोसिएट सदस्य के रूप में शामिल किया है? तो एसोसिएट सदस्य के रूप में इसमें स्विट्जरलैंड भी है, मंगोलिया भी है और ताजिकिस्तान भी है, इन सबको शामिल किया है आईसीसी। मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना, इसकी जो शुरुआत है ये किस राज्य की सरकार ने की है? तो राजस्थान की सरकार ने की है। नेक्स्ट है नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य इंडिया सूचकांक 2021-20 के संबंध में कुछ तथ्य दिए गए हैं। आइए चेक करते हैं इसमें से कौन सा तथ्य सत्य है। केरल को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, तो ये बिल्कुल सही है कि केरल को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है और अंतिम स्थान पे बिहार है, तो ये बिल्कुल सही है कि अंतिम स्थान पे बिहार है, तो ये दोनों हो जाएंगे। नेक्स्ट है एलएनजी फैसिलिटी प्लांट का उद्घाटन किस शहर में किया है? देखिए हमारे नितिन गडकरी जो हैं एलएनजी फैसिलिटी प्लांट का उद्घाटन जो है ये नागपुर के अंदर किया है इन्होंने। नेक्स्ट है विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत में पहचाने गए कोरोना के वेरिएंट का नामकरण किया है। क्या नामकरण किया है? तो ये नामकरण किया है डेल्टा और कप्पा, ये दोनों हैं। नेक्स्ट है ओपन स्काई संधि, ओपन स्काई संधि से हटने का निर्णय लिया है। ये जून 2021 का क्वेश्चन है और ये फिर शामिल भी हो गए थे ओपन स्काई संधि से। ये रूस हैं, लेकिन फिर भी इस क्वेश्चन को आप ध्यान रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो अब्दुल्ला शहीद जी को चुना गया है। नेक्स्ट है bio sorry global bio India 2021 का आयोजन किया गया है, कहाँ किया गया है? कि सॉरी किस मंत्रालय के द्वारा किया गया है? तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा किया गया है।
नेक्स्ट है, किस देश में bird flu H ten N three strain से संक्रमित पहले व्यक्ति का मामला सामने आया है? तो ये देश है चीन। चीन ही वायरस का खजाना है। सैंतालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है ये इसकी अध्यक्षता किस देश ने की है? तो जी सेवन शिखर सम्मेलन का जो अध्यक्षता है ये ब्रिटेन ने किया है। नेक्स्ट है, रामायण और महाभारत को बच्चों के पाठ्यक्रम में शामिल किया है किस देश ने? ये बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो रामायण और महाभारत को बच्चों के पाठ्यक्रम में शामिल किया है। तो ये जो देश हैं ये सऊदी अरब हैं। नाडा, नाडा के जो नए महानिदेशक हैं ये कौन बने हैं? नाडा के जो नए महानिदेशक हैं सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम बने हैं। नेक्स्ट है believe what life and cricket taught me, ये आत्मकथा है। ये किसकी आत्मकथा है? तो ये है सुरेश रैना की आत्मकथा। नेक्स्ट है, दो हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाने वाला भारत का जो पहला राज्य है वो बिहार है। नेक्स्ट है एसएस अवार्ड 2021 sports women of the decade का अवार्ड जो है किसे सम्मानित किया गया है इस अवार्ड से? तो sports women of the decade के अवार्ड से सम्मानित किया गया है एम सी मैरीकम को। नेक्स्ट है विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 2021 का जो थीम है ये क्या था? तो ये है information as a public good. Next है विश्व का पहला देश है जिसने सड़कों पर कम गति वाले ड्राइवरलेस कारों को चलाने की अनुमति दी है। तो ये देश जो है ये ब्रिटेन है। नेक्स्ट है ICC Indian Indian chamber of commerce की बात कर रहे हैं, क्रिकेट वाला नहीं। इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा किस भारतीय संस्था को ग्रीन ऊर्जा अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये जो है I R E D A है। उमलिंगला दर्रा, उमलिंगला दर्रा को फतह करने वाली पहली एकल महिला बाइकर और 18 दर्रे को पार करने वाली पहली महिला हाल ही में कौन बनी है? तो ये जो महिला बनी है इनका नाम है कंचन उगुरसंडी। नेक्स्ट है भारतीय मूल की एक लेखिका हैं, उनको पंद्रहवां शेख जायद बुक पुरस्कार प्रदान किया गया है। इनका नाम क्या है? ताहिरा कुतुबुद्दीन इनका नाम है। नेक्स्ट है विश्व खाद्य पुरस्कार, देखिए विश्व खाद्य पुरस्कार फाउंडेशन के द्वारा किसे वर्ष 2021 का प्रतिष्ठित विश्व खाद्य पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा किया गया है? तो ये है शकुंतला हरक सिंह थिल स्टेट को। नेक्स्ट है डीआरडीओ द्वारा निर्मित मोटर बाइक एम्बुलेंस सेवा को सीआरपीएफ को सौंपा गया, इसका नाम क्या रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया है रक्षित। नेक्स्ट है आई डबल एफ आई जो बावनवा है, बावनवा I double F I यानी इंटरने इंडियन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ये I double F I बावनवा है और इनके बीच जो है ना हाइब्रिड रूप से कहाँ आयोजित किया गया है? तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि I double F I को को कहाँ आयोजित किया गया है? तो ऑब्वियसली इसको गोवा में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है, ओलंपिक खेल में पहले भारतीय जिसे जिम्नास्ट देखिए टोक्यो ओलंपिक हुआ था, उसमें जिम्नास्ट में भारत के दीपक काबरा जी को जज बनाया गया था। तो क्वेश्चन के अंदर यही कहा गया है, कहाँ है दीपक छाबरा जी, दीपक काबरा? हाँ तो यही है दीपक काबरा जी। आप देखिए इसमें छाबरा भी दिया हुआ है, तो दीपक काबरा जी याद रखिएगा, इनको जिम्नास्टिक में जज बनाया गया था ओलंपिक खेल में। नेक्स्ट है, भारत का पहला विदेशी पक्षी पार्क ये कहाँ खोला गया है? भारत का पहला जो विदेशी पक्षी पार्क है ये मुंबई के अंदर खोला गया है। नेक्स्ट है, हरबिंगर 2021, हरबिंगर 2021 जो है ये किस संगठन ने अपना पहला वैश्विक हैकथॉन हरबिंगर 2021 इनोवेशन फॉर ट्रांसफॉर्मेशन आयोजित किया है? तो ये संगठन है भारतीय रिजर्व बैंक। नेक्स्ट है रुद्राक्ष। रुद्राक्ष ये प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा भारत के किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और सम्मेलन केंद्र रुद्राक्ष का उद्घाटन किया गया है? तो ये प्रधानमंत्री मोदी जी का लोकसभा क्षेत्र है और वाराणसी। नेक्स्ट है, देखिए आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस का 101वां सदस्य कौन बना है? तो वो है अमेरिका। नेक्स्ट है, देखिए देश का पहला पूरी तरह से विद्युतीकृत रेलवे जोन जो है वो बना है, वो कौन सा जोन है जो पूरी तरह से विद्युतीकृत रेलवे जोन बना है? तो दक्षिण मध्य रेलवे है, I think दक्षिण मध्य रेलवे है, नहीं ये है पश्चिम मध्य रेलवे होगा। देखिए मैं भी कंफ्यूज कर गया, ये पश्चिम मध्य रेलवे होगा, दक्षिण मध्य रेलवे नहीं होगा, तो पश्चिम मध्य रेलवे होगा। तो आप रेगुलर वे में इसको ध्यान देते रहिएगा। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्क ब्रिज का निर्माण जो है किस नदी पे किया जा रहा है? तो ये जो है चिनाब नदी पे किया जा रहा है आर्क ब्रिज का निर्माण। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है लिटिल गुरु जो है ये ऐप है और ये संस्कृत लर्निंग ऐप है। आ, इसको जो है इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी संस्कृति केंद्र के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है बांग्लादेश में, तो इसका आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। कॉप 26 की अगर हम लोग बात करते हैं, कॉप 26 शिखर सम्मेलन, तो भारत के द्वारा इलेक्-, इलेक्ट्रिक वाहनों पर कौन सा वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो ये जो वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है ये ई अमृत पोर्टल को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है all time favourite for children, ये पुस्तक है, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है रस्किन बॉन्ड के द्वारा। नेक्स्ट है, आ, थोड़ा इसको मैं छोटा कर लूँ, ई शांता, ई शांता का उद्घाटन किया गया है, कह रहा है किस मंत्रालय के द्वारा? तो ई शांता का उद्घाटन जो है ये केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट है आ, जो हमारे देश के जो सेना प्रमुख जनरल प्रभु राम, देखिए ये जनरल प्रभु राम शर्मा जी हैं, ये नेपाल के सेना प्रमुख थे और इनको जो है हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी भारत में जनरल की मानद पद से सम्मानित किया है, तो ये नेपाल के थे। क्वेश्चन को समझ लीजिए। नेक्स्ट है 24वें मुख्य निर्वाचन आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो 24वें मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं हमारे सुशील चंद्रा जी। और यहाँ पे कुछ व्यक्ति दिए गए हैं और कह रहे हैं कि इसमें सुमिलित नहीं है, तो आइए देखते हैं। धर्मेंद्र प्रधान ये शिक्षा मंत्री हैं, तो ये बिल्कुल सही हैं। अश्विनी वैष्णव जी ये रेलवे मंत्री हैं, तो ये बिल्कुल सही हैं। किरण रिजिजू जो हैं ये देखिए अनुराग ठाकुर जो हैं ये खेल मंत्री थे, हैं, अभी भी हैं। और किरण रिजिजू जो हैं ये पंचायती राज मंत्री हैं, तो ये नहीं है। नेक्स्ट है विश्व स्नूकर चैंपियनशिप की अगर हम लोग बात करते हैं 2021 का खिताब जो है ये किसने जीता है? तो पंकज सॉरी सॉरी मार्क सेल्वी जीते हैं और पंकज आडवाणी जो है एशियाई स्नूकर चैंपियनशिप इन्होंने जीता था। एशियाई स्नूकर चैंपियनशिप जो है ये पंकज आडवाणी ने जीता था और विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब जो है मार्क सेल्वी जी ने जीते हैं। टोक्यो ओलंपिक 2020 की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके संबंध में कुछ तथ्य दिए गए हैं, आइए चेक करते हैं कौन सा तथ्य सत्य है। तो इसमें जो है अमेरिका शीर्ष स्थान पर रहा, तो ये बिल्कुल सही है। अमेरिका मैंने पीछे ही बताया था, अमेरिका जो है शीर्ष स्थान पर रहा और भारत का स्थान जो है 48 रहा था, तो ये बिल्कुल सही है, दोनों कथन सत्य हैं। तो मेरे प्यारे दोस्त इसी के साथ जो है प्रैक्टिस सेट 20 का 50 क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होता है। और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और जो रिमेनिंग वीडियो हैं 1 से लेकर 19 तक, अगर आपने वो नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उसे देख लीजिए। और एग्जाम के व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अपने दोस्तों के साथ भी हमारे चैनल के बारे में थोड़ा शेयर कर लीजिएगा। Thank you for watching.